फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? सो, आज मैं आपको विकास लाइफ केयर का जो हमें राइट इशू में शेयर मिला था विकास लाइफ पीपी, यानी कि आपके पास जो डीमेट अकाउंट में VLIFEPP के नाम से जो शेयर रिफ्लेक्ट कर रहा होगा, जो पार्शियली पेड शेयर होता है, उसके बारे में आपको मैं जानकारी देने वाला हूँ। जिनको भी जो भी विकास लाइफ केयर का राइट इशू से शेयर्स मिले थे उनके अकाउंट में एक सेपरेट स्क्रिप्ट के नाम में पड़े होंगे, यानी कि आपके पास दो विकास लाइफ केयर का स्क्रिप्ट दिखा रहा होगा। पहला है विकास लाइफ केयर जो कि भाग रहा है पागल घोड़े की तरह, पौने सात रुपये उसकी प्राइस हो रखी है, और दूसरा आपके पास शो कर रहा होगा V life PP. So V life PP वो शेयर है जो कि आपको राइट इशू के थ्रू एलोकेट हुआ था, लेकिन ये हमें दो अलग-अलग क्यों शो कर रहे हैं? ये दो अलग-अलग इसलिए शो कर रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि विकास लाइफ केयर का जो शेयर था जो हमें राइट इशू के थ्रू मिला था वो पार्शियली पेड था, यानी कि वो फुल्ली पेड नहीं है। अब हम सभी ये सोच रहे होंगे कि ये कब तक दोनों अलग-अलग शो करेंगे, तो इसी के ऊपर गाइस ये पूरी वीडियो है, मैं पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ, जो भी नया अपडेट आया है विकास लाइफ केयर से कि ये कैसे आप सिंगल विकास लाइफ केयर का आपको शेयर मिल सकता है और VLIFEPP जो आपके पास शो कर रहा है वो आपके डीमेट से हट सकता है। सो उसकी पूरी जानकारी मैं दूंगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें, सो that मैं आपको अच्छे से अच्छा पेनी, पेनी स्टॉक्स और उसकी जानकारी दे पाऊँ। सो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, जैसे मेरे पास मेरे डीमेट अकाउंट में शो कर रहा है VLIFEPP, अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है दो रुपये पाँच पैसे। मेरे पास इसकी four hundred seventy six quantities मुझे राइट इशू के थ्रू एलोकेट हुई थी। सो, ये शेयर हम कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं विकास लाइफ केयर के शेयर में, सो, इसी के ऊपर मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। उससे पहले मैं चाहूँगा कि आपको मैं विकास लाइफ केयर जो कंपनी है उसके बारे में थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, because ये जो शेयर है आपको कभी भी बहुत बहुत ज़्यादा पैसे आपको दे सकता है। आप जो मेरी एक्सपेक्टेशन है वो ये कहती है कि अगर आपने पाँच साल तक इस शेयर में इन्वेस्टेड रखा तो ये शेयर पाँच सौ रुपये प्लस जा सकता है। मैं आप सभी को कोई स्टॉक बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, ये सिर्फ मेरी एक्सपेक्टेशन है। आपको अगर कोई भी शेयर्स बाय और सेल करना हो आप अपने रिस्क पे करें या फिर किसी सर्टिफाइड, अ, जो भी फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं उनसे कांटेक्ट करके करें। सो ये मेरा क्लियर डिस्क्लेमर है आप सभी के लिए। सो मैं आपको इसकी थोड़ी सी डिटेल्स दे देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं स्टॉक एज जो ऐप है वो यूज़ कर रहा हूँ इसकी पूरी जानकारी देने के लिए।
vikas life care share की। सो जैसे कि आप देख जैसे कि आप देख पा रहे हैं अपर सर्किट इसमें लग रहा है अभी छः रुपये पचानवे पैसे का जो आज के सेशन में लास्ट प्राइस था वो था छः रुपये पचानवे पैसे। अगर आप फाइव इयर्स का लो देखेंगे तो ये शेयर जो है पचहत्तर पैसे का था। आप खुद सोच सकते हैं कि जिस किसी ने भी पचहत्तर पैसे का ये शेयर लिया होगा उसको अभी ही कितना गुना रिटर्न मिल गया। और ये जो पचहत्तर पैसे का शेयर प्राइस था ये था तेरह अप्रैल 2021 को। आप इसको क्लियरली देख सकते हैं, जैसे कि आपके पास ये विजिबल होगा कि पाँच साल का जो लो है वो ज़ीरो रुपये यानी कि पचहत्तर पैसे का ये है। तो आप सोच सकते हैं कि अभी इस शेयर ने कितना बड़ा रिटर्न दे दिया है। हाई जो है सत्रह रुपये इक्यासी पैसे का है, जो कि इकतीस अगस्त 2020 का है। तो बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल है गाइस इस शेयर में। आपको अपनी प्रोफाइल में अगर आपने रखा होगा तो आपको बहुत ही ज़्यादा ये पैसे भर भर के देने वाला है। अब जैसे कि आप देख पाएंगे मार्केट अप जा रहा है, डाउन जा रहा है। आज भी मार्केट जो है बहुत ज़्यादा डाउन गया, लेकिन vikas life care जो है कंटिन्यूसली आपको अपर सर्किट दिए जा रहा है, अपर सर्किट दिए जा रहा है, because इसमें न्यूज़ ही इतनी सारी आ रही है। हर एक इंडस्ट्री में ये नई न्यूज़ दिए जा रहा है। मैं आपको जैसे कि कुछ न्यूज़ बता देता हूँ इसकी, जैसे कि चौदह जनवरी यानी जस्ट तीन चार दिन पहले की न्यूज़ है कि vikas life care ने पचहत्तर परसेंट स्टेक एक्वायर किया है एक जो कंपनी है Genesis gas solution private limited. इस कंपनी का पचहत्तर परसेंट स्टेक को इसने ले लिया है, यानी कि ये पूरी की पूरी कंपनी ही खरीद ली है। अब जो ये कंपनी है वो करती क्या है, वो smart products including smart gas meters, power distribution solution में काम करती है। आप खुद सोच सकते हैं कि जो गैसेस मीटर्स हैं या फिर पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, इनका फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है आगे, और इसी से ये शेयर अपर सर्किट लगाए जा रहे हैं, क्योंकि फ्यूचर जो है वो vikas life care का बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है। इससे पहले बाईस सितंबर को भी न्यूज़ आई थी, आप देख सकते हैं कि वन मिलियन डॉलर का इसको सिंगल लार्जेस्ट एक्सपोर्ट ऑर्डर मिला हुआ है। बहुत बड़ी बात है गाइस, vikas life care को बैक टू बैक अच्छी न्यूज़ मिले जा रही है। दूसरी सबसे बड़ी बात कि vikas life care में इस साल दो हज़ार इक्कीस में आप देख सकते हैं दो बार उसने राइट इशू दे दिए हैं, यानी कि अगर आपने सौ शेयर भी लिए होंगे तो राइट इशू से ही आपके पास कितने शेयर हो गए होंगे। आपने विप्रो की स्टोरी तो देखी होगी ना, विप्रो के जिसने आईपीओ में लगाए थे दस हज़ार रुपये, वो आज कितने करोड़ रुपए हो चुके हैं। सो उसका राज यही होता है कि शेयर्स जो है वो बोनस देते हैं, स्प्लिट देते हैं, राइट इशू देते हैं। इससे होता क्या है कि आपके जो शेयर्स हैं वो मल्टीप्लाई होते हैं, और मल्टीप्लाई होने पे जब भी शेयर मल्टीप्लाई होंगे तो मल्टीप्लाई होने से जैसे ही शेयर का प्राइस बढ़ेगा आपके जो पैसे हैं वो भी मल्टीप्लाई होते जाएंगे। सो, ये मुझे बहुत ही अच्छी इसकी बात लगी, जो खास बात है इसकी। साथ ही साथ ये कंपनी अब प्रॉफिट भी अच्छा खासा दे रही है, जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये आप देख सकते हैं रिटर्न्स, एक दिन का रिटर्न्स 4.51 का है, आप टू ईयर का देखेंगे 208 का है, यानी कि किसी भी मंथ में या ईयर में आप देखेंगे हमेशा ही ग्रीन में रहा है इसका रिटर्न्स। साथ ही साथ अगर मैं इसके फाइनेंशियल्स देखता हूँ तो आप ये देख सकते हैं इसके बैलेंस शीट 2021 में 149.66 करोड़, अभी देखिए 2021 में सितंबर तक 201.13 करोड़, कितना बड़ा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। साथ ही साथ प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो जो मार्च क्वार्टर था उसमें इसको माइनस थ्री पॉइंट फाइव जीरो करोड़ का लॉस हुआ था, लेकिन इसने लॉस रिकवर कर दिया है और दिसंबर 2021 में 1.82 करोड़ का प्रॉफिट है। साथ ही साथ कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो भी पॉजिटिव में है, यानी कि नेगेटिव नहीं है। ये तो रही विकास लाइफ केयर की फंडामेंटल। अब जो आते हैं हमारी जानकारी, आप सभी के पास जिनके पास भी शेयर है उनको ये मेल आई होगी कि first and final call money notice to the holders of partially paid equity shares of Vikas Life Care Limited held on record date January 14 2020। So ये 14 जनवरी को मीटिंग हुई थी और उसके बेसिस पे ये वाली मेल सभी को आई है। अब इसमें है क्या कि जो भी आपके पास शेयर अलॉटेड थे उसका जो है आपको पेमेंट करना पड़ेगा, यानी कि आपने पहले पार्शियल पेमेंट किया था इसलिए भी वी लाइफ पीपी के नाम से आता है। अब जो रेस्ट पेमेंट है वो आपको करना पड़ेगा। अब वो कैसे करेंगे ये आप पूरी डिटेल पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। देखिए दो तरह का पेमेंट है। पहला ये कि आपको फिजिकली जो भी आपके नियरेस्ट आईसीआईसीआई बैंक है उस बैंक में जाके आपको चेक या फिर डीडी सबमिट करना पड़ेगा। और जो चेक या डीडी सबमिट करेंगे उसका यहाँ पे फॉर्मेट भी दिया हुआ है वैसे, और जो चेक और डीडी सबमिट करेंगे मैं आपको बता देता हूँ कि किस नाम से आपको करना पड़ेगा। और जो प्राइस आपको पे करना पड़ेगा अभी वो है वन रुपी सेवेंटी पैसे के अकॉर्डिंग, यानी जितने भी शेयर्स आपको राइट इशू मिले होंगे वो वन रुपी सेवेंटी पैसे के अकॉर्डिंग आपको बाकी का पेमेंट करना पड़ेगा। अब मैं आपको इसकी जानकारी देता हूँ कि किसके नाम पे कर, जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पे लिखा हुआ है कि यानी कि डिपॉजिट ऑफ चेक और demand draft to the designated branch of ICICI bank limited. So ICICI bank limited पे जाके आप ये जमा कर सकते हैं। और इसके बारे में आपको और मैं पूरी जानकारी दे देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरे पास 476 शेयर्स एलोकेटेड थे राइट इशू में और मुझे 809 रुपी पे करने पड़ेंगे, वन रुपी सेवेंटी पैसे पर राइट इक्विटी शेयर के अकॉर्डिंग। सो वन रुपी सेवेंटी पैसे के अकॉर्डिंग मुझे पे करने पड़ेंगे। इसका जो गैस टाइम है वो है पे करने का 20 जनवरी से लेके 3 फरवरी तक। तो ये आप डेट ध्यान रखें, 20 जनवरी से 3 फरवरी के बीच में आपको पे करना पड़ेगा। या तो आईसीआईसीआई बैंक के ब्रांच में जाके आपको पे करना पड़ेगा, या फिर जो दूसरा ऑप्शन है वो ये है कि आप अपने जो भी बैंक अकाउंट आपने रजिस्टर्ड करा रखी है उस पर आप नेट बैंकिंग से लॉगिन करेंगे, वहाँ पे आप जब जाएंगे राइट इशू, और राइट इशू का एक ऑप्शन आता है नेट बैंकिंग के अंदर, वहाँ पे जाके आप पे कर सकते हैं इसका अमाउंट। तो जैसे कि यहाँ पे मैं आपको ये फाइल दिखा देता हूँ जो कि vikas life care share किया है। देखिए तो इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, लेकिन सिर्फ दो ही इन्फॉर्मेशन है कि आपको ये पे करना है अमाउंट, या तो आप आईसीआईसीआई बैंक में जाकर पे करें, या फिर जो एएसबीए एप्लीकेशन होता है एसबा का, तो एस एसबा का मैं वही बता रहा हूँ आपको। एसबा के लिए आप अपने बैंक का नेट बैंकिंग पर लॉगिन करेंगे, उसी में आपको रिक्वेस्ट में जाके आपको ऑप्शन मिलेगा राइट इशू का, उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे जिन जिन कंपनीज़ का राइट इशू का चल रहे होंगे वहाँ से आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और वहाँ से आपका पेमेंट हो जाएगा। सो, यही इन्फॉर्मेशन है गाइस। आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि जो चेक आप इशू करेंगे वो आप इस नाम पे करेंगे, in the favour of Vikas life care limited, call money escrow collection dash R account, यानी कि इसके फेवर में आपको चेक या डिमांड ड्राफ्ट इशू कराना होगा। प्लस अमाउंट मैंने आपको बता दिया वन रुपी सेवेंटी पैसे पर शेयर के अकॉर्डिंग। मैंने टाइम बता दिया 20 जनवरी से 3 फरवरी के बीच में आपको ये सबमिट करना पड़ेगा। तो ये आप कर सकते हैं। बाकी अगर आपको ये जानकारी जाननी है कि नेट बैंकिंग से कैसे कर सकते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट करें, मैं वीडियो एक उसकी बना दूंगा कि कैसे आप नेट बैंकिंग के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, सो that मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं खुद लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा कि कैसे मैं आ, ये इसके लिए अप्लाई कर रहा हूँ नेट बैंकिंग के through. Thank you so much.